हर कोई lata mangeshkar की प्लेबैक सिंगिंग और प्रोफेशन से जुड़ी अधिकतर बातों से वाकिफ है, लेकिन उनकी निजी जिंदगी लोगों के लिए पहेली की तरह है। इसमें एक पहलू उनके जिंदगी भर शादी ना करने से जुड़ा है। हर कोई जानता है lata mangeshkar क्रिकेट की बहुत मुरीद रही हैं। लता का क्रिकेट से लगाव और राजस्थान के डूंगरपुर घराने से ताल्लुक रखने वाले राज सिंह का संगीत को लेकर प्रेम दोनों को एक दूसरे के करीब लाया। दोनों की उन्नीस सौ उनसठ में लता के घर पर ही पहली बार मुलाकात हुई थी। आगे बढ़ने से पहले आपको raj singh dungarpur के बारे में थोड़ा बता दें। राज रणजी ट्रॉफी क्रिकेटर थे और मीडियम फास्ट बॉलिंग किया करते थे। राज सिंह ने राजस्थान और सेंट्रल जोन की नुमाइंदगी करते हुए उन्नीस सौ पचपन से उन्नीस सौ अड़सठ के बीच छियासी फर्स्ट क्लास मैच खेले। बाद में उनकी क्रिकेट के प्रशासक के तौर पर पहचान बनी। वो दो बार बी सी सी आई के अध्यक्ष रहने के साथ cricket club of India Mumbai के तेरह साल तक प्रेसिडेंट रहे। कई बार उन्होंने भारतीय टीम के मैनेजर के तौर पर पाकिस्तान समेत कई देशों का दौरा भी किया। डूंगरपुर के शासक महारावाल लक्ष्मण सिंह जी के सबसे छोटे बेटे राज का जन्म उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ पैंतीस को डूंगरपुर में हुआ। राज सिंह की भांजी और बीकानेर की राजकुमारी राज्यश्री ने अपनी autobiography palace of clouds a memoir में लता और उनसे छह साल छोटे राज सिंह के बीच रिलेशन का जिक्र किया है। राज उन्नीस सौ उनसठ में कानून की पढ़ाई करने मुंबई गए थे। तब लता से पहली मुलाकात का जिक्र राज सिंह ने दो हज़ार चार में दिए एक इंटरव्यू में किया था। लता के पचहत्तरवें जन्मदिन पर राज सिंह ने यह इंटरव्यू दिया था। राज सिंह के शब्दों में उन्नीस सौ उनसठ में अगस्त में पहली बार वो बॉम्बे आए। तब उन्होंने मशहूर क्रिकेटर दिलीप सरदेसाई के चचेरे भाई सोपान सरदेसाई को बताया था कि वो क्रिकेट खेले बिना नहीं रह सकते हैं। सोपान ने तब राज से कहा था कि तुम सिर्फ एक जगह क्रिकेट खेल सकते हो और वो है वालकेश्वर हाउस, जहां lata mangeshkar के भाई हृदयनाथ मंगेशकर और उनके दोस्त टेनिस बॉल से क्रिकेट खेलते हैं। राज का इस पर जवाब था कि उन्हें इससे मतलब नहीं कि कौन वहां खेलता है, लेकिन उन्हें क्रिकेट जरूर खेलनी है। तब लता का परिवार वालकेश्वर हाउस के पीछे टू बेडरूम फ्लैट में रहता था। राज वहां जाकर क्रिकेट खेलते और फिर अपनी बहन के नेपियन सी रोड स्थित घर पर वापस आ जाते। उन दिनों लता पूरे दिन रिकॉर्डिंग के लिए घर से बाहर रहती थीं, इसलिए कभी राज को उन्हें देखने का मौका नहीं मिला। हालांकि मंगेशकर परिवार में जब राज के वहां क्रिकेट खेलने के लिए आने का जिक्र हुआ तो लता ने परिवार के सदस्यों से कहा कि उन्हें चाय तो ऑफर करनी चाहिए। एक दिन लता घर पर थीं तो राज को ऊपर चाय के लिए बुलाया गया।
लता फिर राज को नीचे छोड़ने तक आईं। जल्दी ही मंगेशकर परिवार में नारियल पूर्णिमा का आयोजन होने वाला था। इसके लिए राज सिंह को डिनर पर भी आने का न्योता दिया गया। राज के मुताबिक मंगेशकर परिवार में हर कोई क्रिकेट के लिए क्रेजी था। राज सिंह ने इंटरव्यू में बताया कि वो सिर्फ रणजी प्लेयर थे, फिर भी उन्हें मंगेशकर परिवार से बहुत सम्मान मिला। मंगेशकर परिवार पहले मुंबई में नाना चौक पर रहता था, वहां से वो वालकेश्वर और फिर पेडर रोड पर शिफ्ट हुए। राज सिंह की भांजी राज्यश्री ने अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा है कि लता और राज में दोस्ती हुई जो बाद में प्यार में बदल गई। मुंबई में पढ़ाई पूरी करने के बाद राज डूंगरपुर लौट गए और अपने परिवार से लता से शादी करने की इच्छा के बारे में बताया। राज्यश्री ने लिखा है कि राज परिवार नहीं चाहता था कि वो ऐसी लड़की से शादी करें जो किसी राजघराने से ना जुड़ी हो। राज सिंह को परिवार के दबाव के आगे झुकना पड़ा। राज्यश्री ने अपनी किताब में ये भी लिखा कि राज लता को मिट्ठू कहकर बुलाते थे। अल्जाइमर बीमारी से पीड़ित राज का बारह सितंबर दो हज़ार नौ को मुंबई में निधन हुआ। उनका अंतिम संस्कार डूंगरपुर में ही हुआ। बताया जाता है कि लता सीक्रेट तौर पर डूंगरपुर गई थी, जिससे कि राज सिंह के अंतिम दर्शन कर सकें। पत्रकार नसरीन मुन्नी कबीर को दिए एक इंटरव्यू में लता ने खुद क्रिकेट से मंगेशकर परिवार के लगाव का जिक्र किया था। लता के मुताबिक उन्होंने पहली बार उन्नीस सौ पैंतालीस या उन्नीस सौ छियालीस में मुंबई के ब्रेबॉर्न स्टेडियम पर ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच मैच देखा था। लता के मुताबिक उनके पास डॉन ब्रैडमैन का साइन किया फोटोग्राफ भी मौजूद था, जिसमें उन्होंने लता का नाम भी लिखा था। लता विजय हजारे, वीनू मांकड़, बिशन सिंह बेदी, सुनील गावस्कर, कपिल देव और सचिन तेंदुलकर जैसे प्लेयर्स को निजी तौर पर जानती थीं। नसरीन मुन्नी कबीर को दिए इंटरव्यू में ही लता ने इस बात का खंडन किया था कि उनके नाम से मैच देखने के लिए लंदन में लॉर्ड्स में स्थायी तौर पर गैलरी रिजर्व है। लता ने कहा था कि वो भी दूसरे क्रिकेट फैंस की तरह स्टैंड में बैठकर ही मैच का आनंद लेती हैं। वैसे जहां तक raj singh dungarpur का सवाल है तो लंदन में लॉर्ड्स के पास ही उनका एक घर मौजूद था। राज ने लता के पचहत्तरवें जन्मदिन पर दिए इंटरव्यू में जिक्र किया था कि लता को दो हज़ार एक में भारत रत्न दिए जाने की सूचना लंदन स्थित उनके घर पर ही मिली थी। राज के शब्दों में उस वक्त रात के साढ़े ग्यारह बजे थे। लता को उनकी पसंदीदा भांजी रचना का फोन आया। लता के मुंह से तब निकला था वाओ। राज सिंह के मुताबिक तब उन्होंने सोचा था कि लता ने करियर में इतना ऊंचा मुकाम हासिल कर लिया है, अब भी उनके लिए वाओ कहने को क्या बचा है। तब लता ने उन्हें बताया था कि भारत सरकार ने उन्हें भारत रत्न देने का ऐलान किया है। राजघराने के दबाव की वजह से राज सिंह और लता की शादी बेशक नहीं हो सकी, लेकिन राज भी जिंदगी भर अविवाहित रहे। ये खुद ही इस लता और राज के रिश्ते की पवित्रता और ऊंचाई को साबित करता है। Bureau report, Deshnama.
आपको ये वीडियो कैसा लगा या अगर आपके दिमाग में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। आपने Deshnama को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन के लिए घंटी वाला बटन दबा ही दिया होगा। फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए नमस्कार।